दोस्तों बात करें तो साल का पहला हफ्ता यहाँ पे शुरू हो चुका है और जैसे ही पहला वर्किंग डे आया टेक की दुनिया पूरी तरीके से हिल गई। यानी कि बात करें धड़ाधड़ लॉन्चेस आपको देखने को मिल रहे हैं। S twenty one F E out of nowhere, मतलब लीक्स वगैरह तो होते लेकिन Samsung ने ऑफिशियली कुछ पता ही नहीं और वो यहाँ पे ड्रॉप हो गया। अब चलिए बात करते हैं S21 FE के बारे में। OnePlus वाले तो अलग ही पागल हो रखे हैं, अलग अलग चीज़ें यहाँ पे अनाउंस करते हुए जा रहे हैं और भी कहानी काफ़ी ज़्यादा चल रही है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना, काफ़ी मजा आने वाला है। पसंद आए लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहले बात करने वाला ऑब्वियसली S21 FE की। यार ये फोन देखा जाए तो सच बता रहा हूँ डिले हो गया था, अक्टूबर तक फोन आता तो सही रहता, लेकिन मार्केट आपको पता है यार चिप शॉर्टेज वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें, तो जनवरी में आया। मैं कहूँगा देर आया दुरुस्त आया, वो एक अच्छी चीज़ थी। और इंडिया में भी बहुत ही जल्दी इसके दर्शन हो गए। बाहर Snapdragon 888 के साथ आया, इंडिया में एक्सिनोस 2100 के साथ आएगा और लग रहा है कि फ़ोन की कीमत 40 से पचास हज़ार के बीच में जा सकती है। और शायद जिन लोगों को Samsung का फ़ोन पसंद है, क्योंकि जिस तरीके से वन you आई वगैरह में इंप्रूवमेंट हो रहा है, काफ़ी सारे लोगों को शायद ये फ़ोन यहाँ पे पसंद आ सकता है। हालांकि इस फ़ोन में देखा जाए तो प्लास्टिक बैग देखने को मिलता है और सिर्फ 25 वॉट की चार्जिंग और चार्जर बॉक्स में नहीं है, लेकिन अदरवाइज जो डिस्प्ले मिल रहा है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ और जो बेजल्स मिल रही है, जितना स्लिम डिजाइन और स्लिम बेजल्स देखने को मिली है ना अभी तक वीडियोस देख के, वो लग रहा है कि ओवरऑल जो एक्सपीरियंस होने वाला है वो फ़ोन का काफ़ी कमाल होने वाला है। अगर 40 टू 45 की रेंज में अगर ये फ़ोन आता है तो काफ़ी अच्छी चीज़ हो सकती है। मतलब शायद जनवरी एंड तक आपको या फिर कुछ ही हफ्तों में देखने को मिल जाए इंडिया में। देखते हैं इसकी एग्जैक्टली इंडिया की प्राइसिंग क्या रहती है। फ़ोन मैं बता रहा हूँ इंटरेस्टिंग है, भले एक्सिनोस 2100 है, लेकिन अगर आप गेमिंग वगैरह नहीं करते तो मेजोरिटी लोग के इसलिए ये प्रोसेसर वो सफिशिएंट है और एक अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। और Samsung का जो अपडेट का सपोर्ट है वो भी काफ़ी अच्छा है। तो देखते हैं कि आखिर इंडिया में कब चीज़ आती है। लेकिन इसके साथ ही सिमिलर प्राइस कैटेगरी में एक और फ़ोन यहाँ पे आने वाला है और वो है OnePlus 9RT। अब देखा तो 9RT के बारे में बातें तो बहुत पहले से चल रही थी, ये फ़ोन भी अक्टूबर में आया था तो क्या बात होती, लेकिन लेट आया आया वो हो गया। लेकिन इसके अंदर जो डिले है वो उसका मेन रीज़न पता है क्या था, वो था यहाँ पे इनका ऑक्सीजन ओएस। क्योंकि मेरे को पता चला कि अभी भी इस फोन में एंड्रॉइड 11 चल रहा है, एंड्रॉइड 12 पर ये लोग नहीं जा रहे, जबकि 9 सीरीज को ये ऑलरेडी एंड्रॉइड 12 का अपडेट दे चुके हैं। क्योंकि यहाँ पे स्टेबल बनाने की कोशिश ये लोग कर रहे थे लेकिन स्टेबल नहीं दे पा रहे, तो ये एक छोटा सा डिले इसने कॉज किया था। इनिशियली इसका जो कुछ बैच है ये इंपोर्ट हो चुका है चाइना से, फिर इंडिया में भी इसकी यूनिट्स वगैरह बनेंगी, लेकिन इनिशियली कुछ फ़ोन्स ये लोग इंपोर्ट करके आ चुके थे चाइना से इंडिया में, वो भी दिसंबर के महीने में, लेकिन काफ़ी सारे डिले हो गए। लेकिन बात करें 9RT की, 14 जन को लॉन्च होने वाला है। एक्सपेक्टेड प्राइस जो मुझे पता लगा है वो है अराउंड 42,000 रुपीज़ इस फ़ोन का, बेस वर्जन 8128 का। अगर 42,000 में फ़ोन अगर आता है तो क्या आप इसको लेने में इंटरेस्टेड होंगे? क्योंकि काफ़ी सारे जो लोग हैं वो अब इवॉल्व कर चुके हैं OnePlus से, क्योंकि इसके अंदर जो OnePlus का ऑक्सीजन ओएस मिलेगा वो 11.3 वाला वर्जन होने वाला है, जो कि कलर ओएस के ऊपर जो ऑक्सीजन ओएस की लेयर थी सेम वैसा ही होगा। अब देखा तो वो एक्साइटमेंट बचा नहीं है OnePlus के साथ जो हमें यहाँ था, लेकिन देख के एक अच्छा लगा कि OnePlus और S21 FE आ रहे हैं और दोनों के अंदर पिछले साल के ही प्रोसेसर्स आपको देखने को मिल रहे हैं। एक में एक्सिनोस 2100 आएगा और जो OnePlus 9RT उसमें Snapdragon 888 आएगा। तो इन दोनों के बीच में जंग होगी वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली। तो वो एक देखने वाली बात होगी आखिर इन फोन्स के अंदर कहानी क्या चलती है।
दोनों ही फोन देखा तो इंटरेस्टिंग लग रहे हैं 9RT, लेकिन इसी के साथ ही OnePlus वाले यहाँ पे अलग ही है। OnePlus का जो ग्लोबल अकाउंट है वो यहाँ पे टीज करना शुरू कर दे OnePlus 10 Pro को। जी हाँ, OnePlus 10 Pro जो कि Hasselblad 2.0 के साथ आपको देखने को मिलेगा। और खास बात पता है क्या है, OnePlus 10 Pro का टी साइकिल यहाँ शुरू हो चुका है। हमें इतना पता है कि चाइना में लॉन्च होने वाले 11 जनवरी तक यहाँ पे लॉन्च हो जाएगा चाइना में। इंडिया में आने का कोई प्लान नहीं है, लेकिन शायद ये ग्लोबल मार्केट में जा सकता है। चाइना लॉन्च तो कर देंगे, ग्लोबली इसे अनाउंस कर देंगे, हो सकता है इसको आपको ग्लोबली रिव्यूज वगैरह भी देखने को मिल जाए। लेकिन लग रहा है जब बिकने वाली बात आई तो शायद फरवरी मार्च तक ये मोबाइल फ़ोन आगे निकलेगा। ये एक चीज़ है। इसके साथ ही थोड़ा प्रीमियम लेवल का फोन होने वाला है, काफी एडवांस टेक्नोलॉजी होगी, तो आप समझ सकते हैं इस फोन की जो कीमत हो पैंसठ हजार सत्तर हजार ही जाने वाली है। बिल्कुल आपने सही सुना। तो ये एक चीज रहेगी। तो मेरे को लग रहा है शायद मार्च तक ये फोन आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है। अभी शायद ये अनाउंस हो जाए, लेकिन इंडिया में आने में थोड़ा सा टाइम है। इसके पीछे one of the key reason ये जो मेरे को समझ में आया वो है यूनिफाइड ओएस का, क्योंकि अभी क्या हो रहा है, colour OS oxygen OS merge करके एक नया यूनिफाइड ओएस बना रहे हैं। अब जो नया यूनिफाइड ओएस होता है वो सबसे ज्यादा नया होने वाला OnePlus 10 Pro से इंट्रोड्यूस करेगा। तो 10 Pro के अंदर तो आपको यूनिफाइड ओएस देखने को मिलेगा और उसके साथ अभी इसको आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। लेकिन हालांकि कुछ टेक्नोलॉजी यहाँ पे इंटरेस्टिंग की गई है, लेकिन फिलहाल के तौर पे डिज़ाइन कुछ लोगों को यहाँ पे बोरिंग सा लग रहा है, क्योंकि डिज़ाइन देखा जाए तो हैसलब्लैड की ब्रांडिंग और जो पीछे का जो कैमरा डिज़ाइन है वो यहाँ पे लोगों को थोड़ा अजीब फील दिया। आप लोग को इसका डिज़ाइन कैसा लगा बात नीचे कमेंट में बता सकते हैं, लेकिन ऑब्वियसली एक प्रीमियम लेवल का फोन होने वाला है। लेकिन वहीं बात करें रेगुलर OnePlus 10 की, तो उससे रिलेटेड भी यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन आई है और वो पता चला है कि इस बार जो मीडियाटेक डायमेंसिटी 9000 है वो एंट्री करेगा OnePlus 10 सीरीज के एक फ़ोन में। बिल्कुल यहाँ पे डायमेंसिटी 9000 के बारे में हमें पता है कि फ्लैगशिप लेवल का चिपसेट है और एक अच्छी परफॉर्मेंस उसके अंदर निकल रही है। लेकिन बात यह कि इसकी कीमत Snapdragon 8 जनरेशन 1 से यहाँ पे कम है और OnePlus 10 Pro में Snapdragon 8 gen 1 जाने वाले, इतना तो हमें पता चल ही चुका है। अब उसके नीचे जो फ़ोन आएगा सस्ती रेंज में, तो वहाँ पे डायमेंसिटी 9000 को प्लेस कर सकते हैं ताकि दोनों की फ़ोन की कीमतों में पंद्रह बीस हज़ार का गैप क्रिएट किया जा सके। क्योंकि OnePlus वालों को मालूम है एक फ़ोन में सारी चीज़ें डाल के महंगा फ़ोन बना देंगे, लेकिन जब बारी आती है एक सस्ते फ़ोन की तो मार्केट में तभी बिक सकता है, मतलब फिफ्टी थाउजेंड से कम में उसे प्लेस किया जाए और एक अच्छी स्पेसिफिकेशन दी जाए तो डायमेंसिटी 9000 के साथ उसे निकाला जा सकता है। ये फ़ोन अभी सिर्फ टेस्टिंग फेज के अंदर ही चल रहा है, अभी इस फ़ोन के लॉन्च के बारे में कुछ पता नहीं है। शायद इस फ़ोन के बारे में हम 2-3 महीने बाद अच्छे तरीके से बात करेंगे, लेकिन डिज़ाइन भी इस फ़ोन का अभी तक पता नहीं चला है। तो ये एक चीज़ है। इसके साथ अगली बात मैं ये बता सकता हूँ कि यहाँ पे OnePlus 10R नाम से अभी तक तो कोई भी फ़ोन स्पॉट करा नहीं गया है और लग रहा है जो 9RT है ये OnePlus 10R ही है। मतलब 10R बनाने वाले थे उसको 9RT नाम से, मतलब इसका डिज़ाइन चेंज करके अगर 10R नाम से अगर रिलीज़ कर देते तो थोड़ी बेटर चीज़ होती, क्योंकि Snapdragon 888 के फोन्स अभी भी बहुत सारे आने वाले हैं मार्केट में। तो देखा जाए तो ये कुछ चीज़ें थी OnePlus के बारे में, लेकिन इसके साथ मैं एक दो बातें यहाँ पे आपको और बता सकता हूँ, वो बता सकता हूँ प्रोसेसर के मार्केट में। अभी प्रोसेसर के मार्केट में कहानी ऐसी अजीबो गरीब चल रही है कि आप बिलीव नहीं कर सकते। यहाँ पे जितने भी प्रोसेसर है, जैसे बात करें मीडियाटेक डायमेंसिटी 9000 या फिर बात करें Snapdragon 8 जेन 1, दोनों के अंदर लोगों ने स्पॉट किया है कि यहाँ पे हीटिंग की प्रॉब्लम आ रही है और लोग कह रहे हैं इसका जो रिस्पॉन्सिबल पर्सन है ना वो है यहाँ पे A R M। A R M का डिज़ाइन इस बार इतना ऑप्टिमाइज नहीं है कि वो यहाँ पे परफॉर्मेंस तो निकाल रहा है, लेकिन जो हीट हो रही है वो है। तो डायमेंसिटी 9000 में भी हीटिंग के इश्यूज आ रहे हैं, 8 जेन 1 में भी इनिशियली रिपोर्ट आई है और ये भी क्लेम किया जा रहा है जो अपकमिंग एक्सिनोस 2200 यानी कि 2200 जिसमें AMD का ग्राफिक्स आने वाले हैं ना, उसके अंदर भी हीटिंग होगी। वेल, वो मैं एक र्यूमर मानूंगा, अभी उसका फ़ोन मार्केट में आया नहीं है। एक बार फ़ोन मार्केट में आ जाने दीजिए तब पता चला कि सच में हीटिंग हो रही है, ऑप्टिमाइजेशन की प्रॉब्लम है। लेकिन देख के ऐसा लग रहा है कि हाँ, मीडियाटेक समेत स्नैपड्रैगन और एक्सिनोस सब में मिलके यहाँ पे आपको किसी न किसी टाइप की हीटिंग देखने को मिल रही है। अब ये हीटिंग वाली जो प्रॉब्लम है सॉल्व होती है कि नहीं होती, ये एक देखने वाली बात होगी। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत आज के समय में लग रही है, तो अगर हीटिंग की दिक्कत ऐसी चलती रही तो समझ में नहीं आता कि यार फिर इतने महंगे फ़ोन पे जाने का मतलब क्या बनता है। मतलब ऑब्वियसली यार आप 888 भी हीट होता था, एक्सिनोस 2100 में भी हीटिंग थी, 8 जेन 1 में भी हीटिंग हो रही है, तो 40-50 हज़ार के ऊपर के सभी फ़ोन तो सब गर्म हो रहे हैं। तो बेटर क्या है, मैं 778 वाला फ़ोन ले लेता हूँ यार, कम से कम वो गर्म तो नहीं होगा। अब देखते हैं यार कहानी क्या चलती है, लेकिन अगर हीटिंग वगैरह कंपनियां किसी तरीके से कंट्रोल करें तो वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होगी। तो फिलहाल के तौर पे ये कुछ इन्फॉर्मेशन पता लगी थी, सबके बारे में मैंने आपसे बात करी। खास तौर पे 9RT interesting लग रहा है, बड्स Z2 का भी लॉन्च होने वाला, अराउंड 5000 रुपीज़ की कीमत रहने वाली है, तो वो भी डिसेंट से एक ईयरफोन होने वाले हैं। लेकिन मेरा सजेशन रहेगा कि उस प्राइस में नथिंग ईयर वन थोड़ा ज़्यादा बेटर चॉइस होता है, शायद वो 6 या 7 का मिलता है, तो वो भी एक चीज़ है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे ख़त्म होने वाली है। तो आप लोग बताइए आप लोग किस चीज़ के एक्साइटेड हैं। जिस तरीके से जनवरी का महीना शुरुआत से ही एक्शन पैक हो गया है, तो ये सब शुरुआत है, अभी धीरे धीरे कहानियाँ और ज़बरदस्त होने वाली है। अभी तो मोटोरोला भी G71 नाम का फ़ोन निकालने वाली है, जिसके अंदर एमोलेड डिस्प्ले आने वाला है विद स्नैपड्रैगन 695 के साथ। देखते हैं आने वाले टाइम में क्या रहती है कहानी पीछे की। आप लोग बताइए अपना ओपिनियन। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.